दंतेवाड़ा में हुए आईईडी ब्लास्ट की चपेट में आकर हेड कांस्टेबल शहीद हो गए। वो मध्य प्रदेश के रीवा के रहने वाले थे। विस्फोट इतना जबरदस्त था, आसपास के इलाकों में सारा सामान बिखर गया। जवान इंद्रावती नदी पर बन रहे पुल की सुरक्षा के लिए तैनात था। घटना मुख्यालय से करीब 45 किलोमीटर दूर गीदम थाना क्षेत्र के पाहरनार की है। दंतेवाड़ा में हुए आईईडी ब्लास्ट में रीवा का एक जवान शहीद हो गया। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chauhan ने जवान की शहादत पर दुख जताया है। मुख्यमंत्री ने अपने ट्विटर अकाउंट पर लिखा कि जवान लक्ष्मीकांत द्विवेदी की शहादत पर मध्य प्रदेश को गर्व है। मुख्यमंत्री शिवराज ने ट्वीट किया, एसएएफ 22वीं बटालियन में Chhattisgarh के दंतेवाड़ा में पदस्थ रीवा के लाल हेड कांस्टेबल श्रीकांत द्विवेदी के प्रेशर आईईडी बम की चपेट में आने से शहीद होने का समाचार मिला। उनकी शहादत पर मध्य प्रदेश को गर्व है। ईश्वर दिवंगत आत्मा को शांति दे और उनके परिजनों को संबल प्रदान करे। वहीं Chhattisgarh के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने ट्वीट कर दुख जताया। मुख्यमंत्री ने लिखा, दुखद समाचार, ईश्वर शहीद आत्मा को शांति दे, परिवारीजनों को संबल की प्रार्थना करता हूं। रीवा के लाल हेड कांस्टेबल लक्ष्मीकांत द्विवेदी Chhattisgarh के दंतेवाड़ा में नक्सलियों द्वारा प्लांटेड प्रेशर बम की चपेट में आने से शहीद हो गए। घटना गीदम थाना क्षेत्र के पाहुरनार की है। इस घटना की पुष्टि करते हुए दंतेवाड़ा एसपी डॉक्टर अभिषेक पल्लव ने बताया कि ये ब्लास्ट जिला मुख्यालय से करीब 45 किलोमीटर दूर हुआ है। जगदलपुर से राजेंद्र वाजपेयी और रायपुर से आदित्य नामदेव के साथ टीम News State.